फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर। तो यहाँ पर हमने फैब्रिक लिए हैं, तो Lining Fabric हमें लेना है 80 सेंटीमीटर और Satan Fabric मैंने 80 सेंटीमीटर लिया है और Main Fabric भी मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया है, वो भी मैंने 80 सेंटीमीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो blouse की टोटल लेंथ हमें रखनी है 14 इंच और 1 इंच इसमें प्लस कर रहे हैं मार्जिन के लिए, तो 15 इंच पर मार्किंग कर ली है हमने। शोल्डर लेना है हमें 6.5 इंच, शोल्डर का हाफ लेना है और ये हम 32 साइज़ के लिए बना रहे हैं। आर्मोल लेना है 6 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 8 इंच और यहाँ पे फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। साइड से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है टक्स के लिए। तो यहाँ पे हमें नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने 1 इंच ले लिया है। ये 1 इंच से आर्मोल की साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमने फ्रंट पार्ट की मार्किंग की और अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर पहले आई हुक की पट्टी के लिए हाफ इंच हमें एक्स्ट्रा ले लेना है और स्ट्रेट में लाइन को ड्रॉ कर लेना है। अब शोल्डर लेंगे 6.5 इंच, आर्मोल लेना है 6 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 8 इंच और 2 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ लेनी है 15 इंच। यहाँ से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वेस्ट लेनी है हमें यहाँ पे 26 है, उसका फोर्थ पार्ट लिया, 2 इंच लिया है मार्जिन का और 1 इंच लिया है टक्स के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे और 1 इंच से आर्मोल की साइड पर गोलाई देनी है। कट करेंगे इसे। तो देखिए कट कर लिया, ये हमारा बैक पार्ट है, ये हमारा फ्रंट पार्ट है। फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। तो 3.5 इंच पर हमें मार्किंग करनी है। टक्स पॉइंट आएगा 10 इंच पर और यहाँ से हमें प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो विड्थ है वो रखेंगे हम 1 इंच, लेंथ हमें 2.5 इंच रखनी है और इस तरीके से शेप देना है। तो टक्स की जो विड्थ है वो मैंने 1 इंच रखी है, आप 1.5 इंच भी रख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा उठा हुआ पहनना है तो। इसकी कटिंग हम सॉटन और ऑर्गेन्जा फैब्रिक पर कर ली है और स्टिचिंग करेंगे। तो इन दोनों पार्ट को हमने लाइनिंग, सॉटन और Main Fabric को स्टिच कर लिया साथ में। नेक की विड्थ हम रखेंगे यहाँ पर 3.5 इंच, नेक की लेंथ हम रखेंगे 3 इंच, राउंड शेप देना है और इसे कट करना है।
तो देखिए कट कर लिया इसे। अब यहाँ पर Main Fabric और Satan Fabric दोनों को साथ में स्टिच कर लिया था ऊपर के साइड से, और फिर इस तरीके से रखते हुए हमें नेक को स्टिच कर लेना है। तो पहले आप यहाँ पर पिनअप कर लीजिए इस तरीके से और फिर हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए राउंड में हमने नेक को स्टिच कर लेना है और नेक का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे और यहाँ से एक स्टिच हम Lining Fabric के ऊपर से कर लेंगे और उसको इस तरीके से पलटते हुए एक स्टिच इसके ऊपर से कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं डबल स्टिच करूँगी, एक स्टिच इसके साइड से भी करूँगी। और आप इसमें पेपर पेस्टिंग लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। देखिए साइड से स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया। अब जो प्रिंसेस कट का पार्ट था वो हमें स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसे स्टिच कर लिया, दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। और जब भी हम प्रिंसेस कट स्टिच करेंगे नीचे के साइड से ही स्टिच करेंगे, क्योंकि ऊपर बाद में हम हाफ इंच की गोलाई देते हैं, अगर थोड़ा भी छोटा बड़ा हो सकता है तो हम एडजस्ट कर सकते हैं उसे, लेकिन आपको नीचे से ही स्टिच करना है इसे। देखिए टक्स हमने जो प्रिंसेस कट था वो हमने स्टिच कर लिया, नीचे के साइड पट्टी लगाएंगे। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए पट्टी लगाकर कंप्लीट कर लिया है। और अब हमें आर्मोल के साइड पर हाफ ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इंच की गोलाई देनी है। तो मैं यहाँ पर इसे इस तरह से फोल्ड करते हुए और आर्मोल पर हाफ इंच की या zero point seven five inch लेना है, क्योंकि ये बोट नेक है, और इस तरीके से कट कर लेना है। तो देखिए कट कर लिया, फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है। बैक पार्ट की नेक की विड्थ हम रखेंगे यहाँ पर 3.5 इंच और राउंड शेप देना है। अब यहाँ से इसके नीचे से हम मार्किंग करेंगे 3 इंच पर यहाँ से हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे और ये एट इंच आ रहा है, एट इंच का सेंटर लेंगे फोर इंच और इसकी जो विड्थ है वो थ्री इंच रखेंगे और शेप देंगे। तो आप यहाँ पे कोई भी शेप दे सकते हैं आपके अकॉर्डिंग। तो मैंने यहाँ पर इस टाइप का शेप दे दिया है और इसे हम कट करेंगे। सेंटर में आई होप की पट्टी लगानी है तो हमने उसे कट कर लिया। अब Satan Fabric रखा, उसके ऊपर Main Fabric और फिर हमें ये लाइनिंग रखनी है और नेक को हमें स्टिच कर लेना है। तो हम इसे अच्छे से पिन अप कर लेंगे पहले और फिर हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए नेक को हमने स्टिच कर लिया है। नेक का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करेंगे और पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से कट लगा लेना है। जो कॉर्नर है वहाँ पर भी हमने कट लगाए हैं और इसको इस तरीके से पलट देना है। जो इसके ऊपर की साइड के कॉर्नर है वो हम अच्छे से निकालेंगे। तो किसी भी टूल से आप इसे निकाल सकते हैं। और इसके ऊपर से एक स्टिच करेंगे। बाकी साइड से भी एक्स्ट्रा स्टिच करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। तो दोनों ही नेक कंप्लीट कर लिए हैं और अब यहाँ पर हम बैक टक्स लगाएंगे। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हम फोर इंच रखेंगे और नीचे की साइड पट्टी लगाएंगे जैसे कि हमने फ्रंट में लगाई थी। तो देखिए बैक पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हमें बेल्ट बनाना है फ्रंट पार्ट के लिए। तो ये मैंने पेपर लिया है, इसकी लेंथ थर्टीन इंच ली है और इसकी जो विड्थ है वो सेवन पॉइंट फाइव इंच ली है। अब यहाँ पर इसके सेंटर से हम इस तरह से मार्किंग करेंगे क्रॉस में। और इसे कट करना है।
तो देखिए अब यहाँ पर हम इसे थोड़ा छोटा करेंगे तो 5.5 इंच पर मैंने मार्किंग की इस तरीके से और यहाँ पे इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर लेना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इसे स्टिच कट कर लिया है और यहाँ पर Lining Fabric के साथ टू पीस हमने इसके कट कर लिए हैं। अब देखिए हम यहाँ पर जो हम कट करेंगे अभी उसके हम फोर पीसेस कट करने करने होंगे। तो ये टू पीसेस दोनों साइड के हमने बिग बिग यानी बड़े बड़े से कट कर लिए हैं और बाकी हम छोटे साइज़ के कट करेंगे। तो हम यहाँ पर ऊपर से 2.5 इंच पर मार्किंग की और यहाँ से हमने 2 2 इंच पर मार्किंग करते हुए इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करना है और इसे कट करना है। तो ये जो पेपर की कटिंग की है इसके फोर पीसेस कट करेंगे Lining Fabric पर। ये देखिए फोर पीसेस और ये जो बड़ा वाला है उसके हमने टू पीसेस Satan Fabric को कट कर लिया है। तो मैं इसे Satan Fabric पर ही बनाऊंगी, अगर आप चाहें तो इसमें Main Fabric भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इस तरीके से रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है साइड से। अगर आप यहाँ पर पेपर पेस्टिंग लगाएंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा होगा, थोड़ा सा उसमें हार्ड हो जाएगा तो वो थोड़ा सा अच्छा दिखेगा फिनिशिंग में। तो आप इस तरह से लगा सकते हैं इसमें पेपर पेस्टिंग। यहाँ पर एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसे कट करेंगे, कॉर्नर जो है वहाँ पर भी हमें कट लगाना है और इसे पलट लेना है। तो देखिए इसे पलट लिया और दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया है। अब ये हमारे अदर पार्ट्स है, तो देखिए इस तरीके से रखना है इसे और यहाँ पर कट लगाना है, एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। एक स्टिच हमें Lining Fabric के ऊपर से कर लेनी है ताकि इसमें फिनिशिंग आए। और यहाँ पर देखिए हम इस सभी पार्ट पर आयरन कर लेंगे। तो देखिए आयरन मैंने कर लिया और यहाँ पे जो दो छोटे-छोटे वाले पार्ट्स जो थे ना वो हमने एक साथ स्टिच कर लिए हैं और जो बड़ा वाला पार्ट है उसके ऊपर रखना है इस तरीके से। और यहाँ पर एक स्टिच कर लेना है इस तरीके से।
देखिए यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड करके आपको तुरपाई कर लेनी है, या फिर आपके पास इंटरलॉक है तो आप वो भी कर सकते हैं। दोनों पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। अब यहाँ पर हमें एक पट्टी लेनी है, पट्टी को डबल करना है और यहाँ पर स्टिच करना है। तो देखिए अभी हम इसे पट्टी लगा कर इसे कंप्लीट कर रहे हैं, पर हमें यहाँ पर आई हुक लगाने हैं। तो जो भी हम पट्टी लगा रहे हैं उस पर हमें हुक लगाएंगे और दूसरी साइड के ऊपर जो साइड है ना उस पर हमें आई बना लेनी है। अब यहाँ पर हम बेल्ट बना रहे हैं, तो इसकी जो विड्थ है वो मैंने टू इंच रखी है और इस तरीके से शेप देते हुए इसे कट करना है। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए इसे स्टिच करेंगे और जो कॉर्नर है वो कॉर्नर निकाल लेना है हमें। कट भी लगा लिए हैं और इसको पलट लेना है। ये देखिए इस तरह से दूसरा बेल्ट भी तैयार करेंगे। तो देखिए दोनों बेल्ट तैयार कर लिए। अब यहाँ पर हमें जो हम इसे स्टिच करेंगे blouse पर, तो मैंने यहाँ पर एक रफ स्टिच लगा ली है इस पर। वो बाद में हम इसे खोल देंगे, blouse जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा तब। तो इसके ऊपर से आप साड़ी पहन सकते हैं और साड़ी के पहनने के बाद आप इस बेल्ट को अटैच कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में, लुक बहुत अच्छा आता है। तो आप इस बेल्ट को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कोई भी blouse में आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब हम इसे इस तरीके से स्टिच करना है। तो इतना जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो मैंने कट कर लिया है और दूसरा साइड भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। और अब हमें यहाँ पर शोल्डर को स्टिच कर लेना है। दूसरा शोल्डर भी स्टिच करेंगे। अब आर्मोल के साइड पर हमें यहाँ पे क्रॉस में हमने पट्टी कट की है, उसे डबल करते हुए स्टिच कर लेना है। पूरे ही आर्मोल पर कट लगाने हैं। और एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे।
ये देखिए, तो लगा ली है हमने यहाँ पर दोनों ही साइड पर आर्म होल पर हमने यहाँ पे पट्टी लगा ली है। अब यहाँ पे जो blouse है इसको राइट साइड पर रखेंगे और यहाँ से हमें इसे स्टिच कर लेना है। साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे। blouse को उल्टा करते हुए साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। अब हमें यहाँ पे फिटिंग लगानी है, तो सेंटर से हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। फोर्थ पार्ट है हमारा एट इंच और यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हम यहाँ पर फिटिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर जो बेल्ट था उसमें हमने ब्रॉच लगा ली है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये डिज़ाइनर blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।